नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से स्टडी Lines पे। अपन स्टार्ट कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर दूसरे का चौथा, ठीक है। इसमें क्या बोला है, मीना ने दो हज़ार रुपये निकलाने के लिए एक बैंक गई, उसने खजांची से पचास और सौ रुपये के नोट निकाल नोट देने के लिए कहा, ठीक है। और मीना ने कुल पच्चीस नोट प्राप्त किए। ज्ञात कीजिए कि उसने पचास और सौ के कितने नोट प्राप्त किए। तो देखिए, पहले मान लो कि पचास के नोट कितने हैं और सौ के नोट कितने हैं, ठीक है। तो पहले अपन ने मान लिया यहाँ पे, माना, एक मिनट, माना पचास रुपये के नोट, नोटों की संख्या, पचास रुपये के नोटों की संख्या है वो अपने पास कितनी है, एक्स, ठीक है। और सौ रुपये के नोट है, माना सौ रुपये के नोटों की संख्या है वो अपने पास कितनी है, वाई है, ठीक है। तो पहला केस तो मैं ये ले लेता हूँ यहाँ पे, ठीक है। कुल कितने नोट प्राप्त किए, पच्चीस, ठीक है। तो स्थिति फर्स्ट या केस फर्स्ट हो जाएगा, ठीक है। तो स्थिति फर्स्ट के अनुसार क्या होगा, प्रश्नानुसार ये वाली स्थिति फर्स्ट ले रहा हूँ मैं, ठीक है। दोनों को जोड़ने पे एक्स प्लस वाई, पचास के नोट और सौ के नोट जोड़ने पे कितने नोट प्राप्त हो रहे हैं, पच्चीस नोट प्राप्त हो रहे हैं। तो ये तो हो गई अपने पास समीकरण एक। इसको सही से लिखें तो एक्स प्लस वाई माइनस पच्चीस बराबर जीरो, ये हो गई अपने पास समीकरण एक। अब देखो दूसरी स्थिति में क्या है, केस सेकंड है, ठीक है, स्थिति सेकंड है, उसके हिसाब से अपने पास क्या दिया हुआ है, यहाँ पे अगर अपन प्रश्नानुसार करें तो देखो बीस हज़ार रुपये निकाले टोटल, उसने रुपये कितने निकाले, एक मिनट, उसने कितने रुपए निकाले टोटल, बीस हज़ार रुपये निकाले। कितने निकाले, बीस हज़ार रुपये निकाले, ठीक है। अब बीस हज़ार रुपये निकाले तो इसमें देखो बोला क्या है इसने कि पचास और सौ के नोट है, वो किसके नोट है, पचास और सौ के। एक तो पचास का नोट है और एक इसका नोट है सौ का नोट है, ठीक है। तो पचास के नोट अपन ने कितने लिए हैं, माना था अपन ने एक्स लिए, तो पचास के नोट तो एक्स है और सौ के नोट कितने, वाई है। इन दोनों को अगर एक्स पचास से गुणा कर दूंगा, सौ से गुणा कर दूंगा, तो इन दोनों को जोड़ने पे जो राशि आएगी वही अपने पास क्या होगी, बीस हज़ार होगी। अब इस वाली समीकरण है, इसको अपन सरल कर लेते हैं। तो सरल करेंगे तो यहाँ से क्या आएगा, पचास का अगर भाग देंगे तो ये गया इसमें एक बार, इसमें गया दो बार पचास का भाग, और इसमें कितनी बार चला जाएगा, एक जीरो से दो हज़ार निकालें या बीस हज़ार निकालें, एक मिनट, दो हज़ार निकालें, बीस हज़ार नहीं निकाले है ना, कितने निकाले, दो हज़ार।
दो हज़ार निकाले, ठीक है। तो यहाँ से इसके अंदर भाग देंगे तो एक जीरो से जीरो कट गया और ये कटेगा चालीस बार, तो यहाँ पे आ जाएगा चालीस, ठीक है। इसको भी अगर अपन सही से लिखें तो सही से लिखेंगे तो क्या आ जाएगा अपने पास, x plus two y minus चालीस बराबर जीरो। अब इसको ये हो गई अपने पास समीकरण दो। कौन सी विधि से करेंगे, इसको कर लेंगे अपन विलोपन विधि से। किससे करेंगे, विलोपन विधि से इसको सरल करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे अगर अपन विलोपन विधि से करें इसको तो क्या आ जाएगा अपने पास, समीकरण एक क्या है अपने पास, x plus Y minus पच्चीस बराबर जीरो, और दूसरी क्या है, x plus two y minus चालीस बराबर जीरो। ये है। यहाँ से अगर अपन सरल करें, ये समीकरण एक है और ये वाली है अपने पास समीकरण दो, तो इन दोनों को सरल करें तो अपने पास क्या करना है, एक में से दो को घटाना है, क्योंकि इस, इनके गुणांक अलग है, इनके सेम है, तो ये माइनस हो जाएगा, ये माइनस, ये वाला प्लस, इससे ये वाला कट गया तो अपने पास क्या बचा, माइनस का वाई। पच्चीस में से चालीस में से पच्चीस गए तो अपने पास कितने बचे, पंद्रह बचे, तो प्लस के अपने पास क्या बच गए, पंद्रह बचे बराबर जीरो। तो माइनस वाई बराबर क्या आएगा, माइनस का पंद्रह, माइनस से माइनस कट हो गया तो वाई का मान कितना आ गया अपने पास, पंद्रह आ गया। वाई का मान कितना आया है, पंद्रह। अब वाई का मान है वो समीकरण एक में रख दो या दो में, जो जिसमें चाहो उसमें रख दो। तो वाई का मान समीकरण, वाई का मान समीकरण एक में रखने पर, एक में रखने पर, तो y का मान समीकरण एक में रखेंगे तो अपने पास क्या प्राप्त हो जाएगा, यहाँ से देखो अपने पास यहाँ पे अपन समीकरण एक है x plus Y minus पच्चीस बराबर जीरो, तो x plus पंद्रह, y का मान पंद्रह है, माइनस पच्चीस बराबर जीरो। तो यहाँ से अपने पास मान क्या आ जाएगा, यहाँ से अपने पास जो मान प्राप्त होगा वो हो जाएगा माइनस का कितना बचा दस बराबर जीरो, तो x का मान कितना आ गया, दस आ गया। X का मान कितना आया, दस। X का मान अपने पास प्राप्त हो गया दस। तो पचास के नोट अपन ने क्या माने थे, x माने थे, तो पचास के नोट तो कितने अपने पास, पचास के नोट तो अपने पास है, तो अतः पचास के नोट कितने हैं अपने पास, दस है, और सौ के नोट कितने हो जाएंगे, सौ के नोट अपने पास हो जाएंगे पंद्रह, ठीक है। तो ये वाला अपने पास क्वेश्चन था, पचास के नोट सौ थे और इसके मान थे अपने पास पंद्रह, ठीक है। उम्मीद करता हूँ ये वाला क्वेश्चन समझ में आया होगा, आसान था, ठीक है। तो ऐसे अपने को दोनों समीकरण पहले निकाल लेनी है, दोनों को सरल करेंगे तो एक्स और वाई का मान आ जाएगा। पांचवा क्वेश्चन देखिए, लास्ट क्वेश्चन है। किराए पर पुस्तक देने वाली किसी पुस्तकालय के प्रथम तीन दिनों का नियत किराया है वो कितना है, एक्स है। उसके बाद प्रत्येक अतिरिक्त दिन का अलग किराया है। सरिता ने सात दिनों के लिए एक पुस्तक रखने के लिए सत्ताईस अदा सत्ताईस रुपये अदा किए, जबकि सुशी ने एक पुस्तक पाँच दिनों तक रखने के लिए इक्कीस रुपये अदा किए। नियत किराया तथा प्रत्येक अतिरिक्त दिन का किराया ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो पहले मान लो माना नियत किराया कितना है? नियत किराया है अपने पास, नियत किराया एक्स ठीक है? ये तो आप लाइब्रेरी में जाओगे, जाते ही जमा हो जाएगा एक्स रुपये ठीक है? अगर आपने तीन दिन के लिए रखी है तो एक्स के हिसाब से आपके तीन दिन के पैसे लग गए, ठीक है? उसके बाद में अतिरिक्त किराया है, ठीक है? अतिरिक्त दिन का किराया है, वो अपने पास क्या है? वो अपन मान लेते हैं वाई है। माना अतिरिक्त, प्रत्येक अतिरिक्त दिन का, प्रत्येक प्रत्येक है ना, माना प्रत्येक अतिरिक्त दिन का किराया, ये अपने पास क्या है, वाई रुपये, ठीक है। अब देखिए ये हो गया अपने पास वाई रुपये। तो बोला क्या है, सरिता ने सात दिनों के लिए पुस्तक रखने के लिए सत्ताईस रुपये अदा किए, तो केस फर्स्ट तो है सरिता का, ठीक है। तो केस फर्स्ट के हिसाब से प्रश्नानुसार क्या हो जाएगा, सरिता, सरिता ने क्या किया, सत्ताईस रुपये अदा किए, एक तो एक्स रुपये तो वो देगी देगी, साथ में सात दिन के लिए रखा है तो सात से क्या हो जाएगा वाई गुणा हो जाएगा, ये हर दिन का इसका चार्ज लगेगा, वाई रुपये लगेंगे हर दिन के, तो सात दिन के लिए तो सात वाई हो गया, बराबर कितने रुपये दे रही है वो इनके, सत्ताईस रुपये दे रही है, तो ये हो गई समीकरण एक, ठीक है। ऐसे ही अपने पास केस सेकंड होगा, ठीक है। केस सेकंड के अंदर अपने पास क्या हो जाएगा, प्रश्नानुसार वापस क्या हो जाएगा केस सेकंड में, इस बार कौन है, सुसी है, ये पाँच दिन के लिए इक्कीस रुपये अदा कर रही है, तो एक्स तो रुपये लगेंगे ही, और पाँच दिन के लिए दे रही है तो ये वाले रुपये लगेंगे, तो ये कितने दिए, इक्कीस, ये हो गई अपने पास समीकरण दो। तो इसको किससे सरल करेंगे, विलोपन विधि से अपन सरल कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा विलोपन विधि से, विलोपन विधि से, तो विलोपन विधि से इसको सरल करेंगे तो दोनों मान क्या आ जाएंगे, एक तो x plus सात वाई बराबर सत्ताईस और एक अपने पास क्या हो जाएगा x plus पाँच वाई बराबर इक्कीस। तो ये समीकरण एक है और ये समीकरण दो है। वापस गुणांक इनके अलग अलग है, इसके सेम है, तो ये अपन को इसको हटाना है यहाँ से, तो यहाँ पे माइनस करेंगे, ये माइनस और ये वाला क्या हो जाएगा, ये भी माइनस, ठीक है। तो यहाँ से क्या करना है अपने को, समीकरण बराबर के एक साइड में रख लो या इनको एक साइड में रख लो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता उससे। समीकरण एक माइनस दो से, ठीक है, ये समीकरण एक माइनस दो करना अपने को क्या हो जाएगा, इससे ये कट गया, यहाँ से गया तो सात में से पाँच गया तो दो वाई बचा, और सत्ताईस में से इक्कीस गए तो अपने पास कितने बचे, छः बचे। तो यहाँ से जो मान आया वो y का मान कितना आ जाएगा, y बराबर आ जाएगा छः बट्टा दो, ये इससे कटा तीन बार, तो y का मान कितना आया, तीन रुपये आ गए, कितने आ गए, तीन रुपये, ठीक है। तो y का मान अपने पास प्राप्त हो गया तीन। अब y का मान क्या करेंगे अपन, समीकरण एक में रख दो, Y का मान समीकरण एक में रखने पर, तो y का मान समीकरण एक में रखेंगे तो क्या आ जाएगा अपने पास, x plus सात वाई बराबर सत्ताईस, ठीक है। तो x plus सात वाई का मान कितना आया था अपने पास, तीन, तो इंटू तीन बराबर सत्ताईस, तो कितना हो गया x plus इक्कीस बराबर सत्ताईस। तो x का मान कितना आ गया अपने पास, सत्ताईस माइनस इक्कीस, तो सत्ताईस में से इक्कीस गए तो x का मान कितना आ गया अपने पास, x का मान अपने पास आ गया छः। तो जो नियत किराया है वो तो छः रुपये, फिर अतिरिक्त दिन का किराया कितने रुपये लग रहे हैं, तीन रुपये अतिरिक्त दिन का किराया लग रहे हैं, ठीक है। तो अपन यहाँ पे लिख देंगे और अतः नियत किराया एक्स माना था अपन, अतः नियत किराया तो है अपने पास बराबर छः रुपये और प्रत्येक अतिरिक्त दिन का किराया है, प्रत्येक अतिरिक्त दिन का किराया ये अपने पास कितना रुपया लग रहा है, कितने रुपए आए थे, तीन रुपये, तो तीन रुपये प्रत्येक अतिरिक्त दिन का किराया लग रहा है, ठीक है। तो ये वाले अपने पास क्वेश्चन थे प्रश्नावली तीन पॉइंट चार के, दूसरे तीन पॉइंट दो के, तीन पॉइंट तीन के, दूसरे के जो भी सारे क्वेश्चन थे वो अपने सरल किए। उम्मीद करता हूँ कि आपको सारे के सारे क्वेश्चन समझ में आए होंगे। नहीं आए तो एक बार इनको रिपीट करके ज़रूर से देखें, ठीक है। एक बार इनको रिपीट से ज़रूर देख लें, आपको आसानी से समझ में आ जाएगा, ठीक है। वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है, ठीक है। वीडियो को लाइक करना है और अपने चैनल को सब्सक्राइब करना है, ठीक है। धन्यवाद।